नमस्कार, मैं अपनित दरिपाद है, लाइब हिंदुस्तान की जोतिशे कारिकरा में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं, सबसे पहले हम लोग 8 मई 2023 की ग्राय स्थिति देखते हैं, मेश राशी में सुर्य, बुद्ध, गुरू, राहू, मिथुन राशी में मंगल और शुक, केतू तुला राशी में, चंद्रमाब्रेश्चिक राशी में, शनी, कुम्भ राशी में गोचर में चल ले हैं और बुद्ध आजकल वक्री चल ले हैं, राशी फद्दे, मेश और से भी कोई रिस्क मत लेगे लाल बस्तू पास रखे और काली बस्तू की दान करें विश्व राशी उमंगे तरंगे बनी रहेगी जीवन में आप बहुत रंगीनियों के साथ आनंद लेंगे स्वास्त अच्छा है प्रेम संतान की इस्थिती थोड़ी बेटर है व्यापार रहेगा प्रेम संतान की इस्थिती बहतर है ब्यापार भी अच्छा है लाल बस्तू का डान करें करक राशी लिखने पढ़ने में समय बैतीत करें मन की सुनिये लेकिन रियाक्ट बहुत बद करिए स्वास्त ठीक है प्रेम संतान की इस्थिती कम उलजिएगा थोड़ा तू चीजों को बहुत शान्त होके निप्टाएं घर में तूतू में में से बचे स्वास्त नरम गरम प्रेम संतान की इस्थिती भी मध्यम है ब्यापार लगभग ठीक चलेगा बजरंग बली को प्रड़ाम करते रहें कन्यरश अक्रामक बने रहेंगे खासकर ब्यापारिक इस् प्रेम संतान की इस्थिती थोड़ी मध्यम है ब्यापार सही चल लहा है शनी देव को प्रड़ाम करते हैं तुला राशी वाणी पे नियंत्र रखें अशुभ और जादे बोलने से बचें प्रेम संतान की इस्थिती बहतर है थोड़ा डर की शाय में जी रहें हैं उस पर चलता रहेगा शनी देव को प्रड़ाम करते हैं ब्रिश्यक राशी आकर्शन के केंद्र बने रहेंगे जिस्चेश की जरूरत होगी उसकी उपलब्धता भी जीवन में रहेगी स्वास्त अच्छा है प्रेम संतान भी अच्छा है ब्यापार भी अच्छा है पीली बस तु मध्यम देख रहा है कोई लंबा इंवेस्टमेंट का प्लान ना बनाया लाल बस तुपास रख मकरश आर्थिक स्थति मजबूत होगी अच्छे समचार की प्राप्ती होगी रुका हुआ धन मिल सकता है यात्रा में लाव होगा स्वास्त्रेम्व्या पार बहुत अच्छा ह इसको प्रणाब करते हैं को मरश भागे साथ देगा कोट का चेरी में विजय मिलेगा उचाधिकालियों का अशिरवाद मिलेगा स्वास्त अच्छा है प्रेम संतान मध्यम है व्यापार बहुत अच्छा है लाल बस तुपी दान करें मीन डर्श यात्र में लाव होगा धरम करम में हिस्ता लेंगे स्वास्त थोड़ा मध्यम है प्रेम संतान में सुधार व्यापार में भी सुधार पीली बस तुपास रखें लाउस्कार